ये है Kingston NV1 Solid State Drive 500 GB capacity का एस वीडियो में मैं आपको इस SSD drive के बारे में बताने वाला हूँ और ये भी बताऊंगा कि आप इस drive को किस प्रकार से as a portable drive की तरह उप्योग कर सकते हैं देखते रहे हैं तो ये है Kingston NV1 ये एक Solid State Drive है 500 GB capacity का है वैसे ये अलगल capacities में available है 1 TB, 2 TB capacities में भी available है accordingly जो pricing है वो change हो जाता है अब ये जो Solid State Drive है आम तोर पे आज की तारीक में बहुत use होता है और ये 35X, 35 times faster है अगर हम traditional hard drives के साथ में comparison करें तो आज की तारीक में जो पुराने type के HDD है उसका hardly उप्योग होता है तो ये बहुत ही important है और आम तोर पे ये जो SSD है इसे आप directly आपका जो desktop है या फिर जो laptop है उसके अंदर install करते हैं क्योंकि देख सकते हैं कि ये एक तरह से chip जैसा लगता है ये लिजिए मैं इसे निकाल देता हूँ और ये रेखें इस प्रकार का दिखता है ये ये है Kingston NV1 अब ये जो SSD है इसे मैं directly मेरा जो laptop या फिर जो desktop है उसमें connect नहीं करने वाला हूँ बलकि मैं इस प्रकार के enclosure का उप्योग करने वाला हूँ अब ये जो enclosure है ये basically इसके लिए बना हुआ है मतलब कि अगर आप इसे इसमें दाल देंगे तो आप ये जो SSD है इसे as a portable drive की तरह भी यूज कर पाएंगे of course जो speed है full speed तो आपको नहीं मिलने वाला है क्योंकि ये जो enclosure है ये USB 3.2 है तो limited speed है लेकिन अगर आप ये जो SSD है इसे directly laptop या फिर जो desktop है उसमें जो slot है SSD slot उसमें अगर आप दालेंगे तो आपको higher speed मिलने वाला है तो चलिए फिलाल मैं ये जो enclosure है इसके अंदर ये जो SSD है ये डाल देता हूँ और फिर इसका जो speed है वो चेक करते हैं तो ये जो enclosure है इसे मैंने निकाल दिया है और ये जो SSD है इसे मैं इसमें दालता हूँ तो उसे दालने के लिए यहाँ पर ये slot दिया हुआ है आपको यहाँ पर इस प्रकार से इसे दालना है और ये देखिए push करना है उसके बाद में यहाँ पर आपको एक screw लगाना है तो य करते हैं तो इसी प्रकार का setup होगा उसमें लेकिन क्योंकि इसे मैं as a portable drive की तरह use कर रहा हूं तो यह जो enclosure है बहुत important है और इसे अच्छी तरह के से fit करना भी बहुत important है क्योंकि यह एक तरह से movable part बन जाता है और यह दिखिए इसे मैं बन कर देता हूं और इसे मैं मेरा जो MacBook है उसके साथ में connect करता हूं और जो speed है वो चेक करते हैं वैसे जो enclosure है यह महंगे टाइप का है इतना सस्ता नहीं है यह आपको तक्रीबन 4500 के आसपास मिल जाएगा इसका link मैंने वीडियो के description में दिया हूँ है और यह जो Kingston का NV1 है इसका जो pricing है उसके बारे में भी जानकारी मैंने वीडियो के description में दिया हूँ है इसमें जो 500GB मैंने SSD दाला हूँ है उसका pricing है तकरीबन 6300 के आसपास वैसे यह जो SSD है यह इतने सस्ते नहीं होते हैं लेकिन आपको high speed offer करते हैं तो चलिए Mac के साथ में connect करते हैं मैंने जो SSD है से connect कर दिया है और इसके ओपर RGB Lighting Effects आपको देखने को मिलता है और यहाँ पर मुझे error मिल रहा है क्योंकि यह जो SSD है इसे मुझे setup करना है तो मैं इसे setup करता हूँ इससे मैं format करता हूँ और इसके बाद में यह जो SSD है इसका मैं उप्योग कर पाऊंगा अब यह ready है यह देखिए यह है वो SSD चलिए इसका speed test है वो करते हैं वैसे अगर आप यह SSD को डारिक लिए आपका laptop या फिर desktop के साथ में connect करेंगे तो आपको जो test है फिलाल तो चल रहा है लेकिन क्योंकि मैंने इस SSD को एक enclosure के जरीए कनेक किया हुआ है तो डारेकली जो hardware है उसके साथ में interact नहीं हो रहा है तो उसके कारण जो speed है यह कम है लेकिन अगर आप इसे दूसरे SSD के साथ में comparison करें तो इसका जो speed है काफी जादा है दूसरा जो SSD होते हैं जो कि आपको market पे मिलते हैं उसका जो speed है तकरीबन 500 MB per second के आसपास रहता है लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं कि almost double the speed मिल रहा है तो मैं इस प्रकार का जो enclosure है इसका उप्योग करता हूं क्योंकि मैं 4K editing करता हूं तो उसके लिए जितना जादा speed होगा उतना बैतर है और जो enclosure है इस type के SSD को एक तरह से portable बनाता है तो मेरे लिए काफी अचा है मैं इसे multiple laptops पर use कर सकता हूं तो यह देखे यह है speed test तकरीबन 946 MB per second write speed और 875 MB per second read speed ज अब जितना ज्यादा capacity होगा accordingly जो प्राइज है वो चेंज होने वाला है जहां से आप इसे खरीच सकते हैं उसका link मैंने video के description में दिया हुआ है इस video को like जरूर कीजिए और देखते रहिए